नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Only philosophy study channel में। मैं हूं सूरज और मैं आज की इस वीडियो सेशन में हम देखेंगे कि हमारे आने वाली वीडियो किस टॉपिक पे रहेगा। तो मैं जिस टॉपिक के बारे में बात कर रहा हूं वो उस टॉपिक का नाम है ट्रुथ टेबल। इसे symbolic logic यानी प्रतीकात्मक तर्कशास्त्र पढ़ना पड़ता है। यदि आप बीए, पीजी या यूजीसी नेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यह philosophy बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो आने वाली वीडियो में बेसिक से हाई लेवल तक का क्वेश्चन और आप ट्रुथ टेबल के क्वेश्चन को आप इजीली बना पाएंगे। ओके, तो कुछ बेसिक रूल देखते हैं ट्रुथ टेबल बनाने का। तो look at on this paper, first of all conjunction, disjunction, तो ये पांच रूल है, ठीक है। तो ये सभी के बारे में जानते हैं कुछ। तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट मेरा कंजक्शन है, यानी कि कंजक्शन को एंड भी एंड भी बोल सकते हैं, और इसका सिंबल क्या है, फुल स्टॉप या फिर उल्टा भी रहता है, इसका सिंबल रहता है, ठीक है। तो कंजक्शन के बारे में कुछ जान लेते हैं कि दो स्टेटमेंट होता है, ठीक है, यानी कि दो प्रकथन रहते हैं, और जब दोनों ट्रू हो जाते हैं, जब दोनों ट्रू रहते हैं तो समझ लीजिए कि वो वो हमारा क्या होगा, ट्रू होगा, बाकी सभी में वो फॉल्स कहलाएगा या फॉल्स रहेगा। जैसे for example P and Q one statement and is and is second statement. Okay, तो लास्ट मेरा निष्कर्ष होगा P conjunction Q। Okay, तो यहाँ पे बेसिक रह, रहता है, यहाँ पे ये बेसिक रहता है कि दो स्टेटमेंट रहता है, तो हमें टी टी एफ एफ लेना रहता है। ओके, और ये तो हमेशा हम आप सभी को याद रखना पड़ेगा। और पी में टी टी एफ एफ होता है और क्यू में टी एफ टी एफ रहता है। तो मैंने क्या बताया था इसके बारे में कि दो स्टेटमेंट रहता है, दोनों ट्रू रहता है। ओके, दोनों ट्रू रहेगा तो वो फिर ट्रू होगा। तो ये दोनों ये दोनों मेरा क्या है, true true, first statement and the second statement, तो दोनों क्या होगा, ट्रू ट्रू, यानी कि ट्रू होगा। नेक्स्ट टी एफ यानी कि true false false, T F false true false, F F false false false.
तो ये आप कंजक्शन के बारे में जान गए पूरा, कंजक्शन कंजक्शन या फिर एंड बोल सकते हैं आप, इसके जगह पर ये भी हो सकता है। ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है, पॉइंट के जगह पे, फुल स्टॉप की जगह पे ये भी हो सकता है, यानी इसको कंजक्शन बोलते हैं या एंड। तो नेक्स्ट हमारा क्या है, डिसजंक्शन। डिसजंक्शन को क्या बोलते हैं, और भी बोल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप डिसजंक्शन का उल्टा भी हो जाता है इसका सिंबल। तो इसका यूज देख लेते हैं और एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका। तो इसमें भी सेम प्रोसेस है, करते हैं फिर पी डिसजंक्शन क्यू यानी और क्यू, यानी इसको और भी बोल सकते हैं। तो लेते हैं इसमें T T F F T F T F। तो तो इसका रूल ये है दोस्तों कि जब एफ एफ रहेगा यानी दोनों फॉल्स फॉल्स रहेगा जब, तो ये फॉल्स होगा, बाकी अनदर सब ट्रू होगा। तो देखते हैं फर्स्ट ट्रू सेकंड ट्रू, तो निष्कर्ष मेरा क्या होगा, ट्रू, यानी कंक्लूजन ट्रू हो जाएगा। First true, first statement is true and second statement is false, तो कंक्लूजन मेरा क्या होगा, ये भी ट्रू हो जाएगा। उसके बाद इसमें भी वही है, एफ टी यानी कि फॉल्स ट्रू ट्रू, लास्ट में है फॉल्स फॉल्स फॉल्स। तो इसका रूल ये है, मेन इसका ये है कि ध्यान देने वाली बात यही रहता है इसमें कि एफ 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 हो जाएगा, यानी कि फॉल्स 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 रहेगा। यानी डिसजंक्शन में इसका रूल ये है और कंजक्शन में ये है कि टी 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 रहेगा, यानी पहला स्टेटमेंट ट्रू रहेगा तो दूसरा भी ट्रू और मेरा निष्कर्ष भी ट्रू, और इसका फॉल्स फॉल्स फिर निष्कर्ष भी फॉल्स, बाकी अनदर सब ट्रू, इसमें भी ट्रू, इसमें सब ट्रू, और इसका ये है सब फॉल्स बाकी वन ट्रू, कंजक्शन डिसजंक्शन। यदि आप इसका हिंदी जानना चाहेंगे दोस्तों तो इसका हो जाता है, तो यदि आप इसका हिंदी जानना चाहें दोस्तों तो आप देख सकते हैं कंजक्शन का हो जाएगा संयोजन और डिसजंक्शन का हो जाएगा वियोजन, और बाय कंडीशनल या फिर सॉरी दोस्तों इम्प्लीकेशन या फिर कंडीशनल का हो जाएगा सोपाधिक, सोपात सोपाधिक, हाँ सोपाधिक होता है शायद, सोपाधिक। और निषेध, नेगेशन का हो जाएगा निषेध, निषेध। तो ये सभी का सिंबल देख लीजिए, if then या कंडीशनल या इम्प्लीकेशन से इसे जाना जा सकता है, और इसका सिंबल है ऐसे देख सकते हैं, और फिर या तीर आकार का। उसके बाद फोर नंबर मेरा है बाय कंडीशनल या फिर इसे बोल सकते हैं if and only if. इसका थ्री है और थ्री लाइन है, या फिर इसको बोल सकते हैं बाय कंडीशनल, दोनों दोनों तरफ तीर का आकार रहेगा। उसके बाद फिर नॉट या फिर नेगेशन बोल सकते हैं, इसका हिंदी निषेध होता है और ऐसे रहता है ये, और इसका ये भी है साइन की सिंबल। तो दो देख देख चुके हैं, दो का एग्जाम्पल, थर्ड का देखते हैं, ठीक है। उसी तरह लेना है सेम पी क्यू पी, यहाँ पे ऐसा होगा इम्प्लीकेशन क्यू, या फिर इसके जगह पर ये वाला भी यूज कर सकते हैं ए, यानी कि कंडीशनल यूज कर सकते हैं। तो अभी ये यूज कर रहा हूँ मैं एक सिंबल। तो इसमें भी वही लेना है दोस्तों, T T F F, okay, T T F F, T F T F, तो यही लेना है, हो गया। उसके बाद अब इसका निष्कर्ष देखते हैं, यानी कंक्लूजन देखते हैं, कंक्लूजन मेरा क्या होगा वो देखते हैं। तो इसमें सिर्फ टी और एफ जो है वो रहेगा, तभी यहाँ पे एफ होगा, बाकी अनदर सभी टी हो जाएगा, टी फिर एफ टी टी फिर इधर भी टी। तो इसका भी रूल समझ में आ गया होगा दोस्तों, मैं आशा करता हूँ इम्प्लीकेशन का। उसके बाद फिर आता है बाय कंडीशनल, बाय कंडीशनल आता है तो लिख लेता हूँ मैं। तो देखिए दोस्तों ये भी तैयार हो गया, ठीक है। तो इसे आप थोड़ा सा कर सकते हैं कि इसमें टी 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 रहेगा, है ना, उसके बाद टी एफ एफ होगा, उसके बाद फिर एफ टी एफ होगा, उसके बाद फिर एफ एफ टी हो जाएगा। मतलब इसमें एफ टी एफ होगा, टी एफ एफ होगा, यानी कि इसमें क्या करते थे दोस्तों, टी एफ एफ होता था, तो इसमें क्या हो रहा है, एफ टी एफ हो जा रहा है। मतलब कि इसका उल्टा और सीधा, यानी कि सीधा ऐसे हो गया, उल्टा ऐसे हो गया, दोनों में एफ एफ रहेगा, ये हमेशा याद रखना है। तो अब लास्ट मेरा आ गया नेगेशन, नेगेशन यानी निषेध। पी, ओके सॉरी दोस्तों, पी हमारा ऐसे है तो नेगेशन पी इस तरह होगा, यानी टी यहाँ लिए तो नेगेशन हो जाएगा एफ, एफ लेंगे तो यहाँ हो जाएगा टी, मतलब जस्ट ऑपोजिट, नेगेशन के मतलब टी तो एफ उल्टा समझ सकते हैं। तो तो इतना ही था दोस्तों, जितना मैंने कॉन्सेप्ट बताया इतना आप सही से रिवाइज कर लीजिएगा ताकि प्रॉब्लम ना हो आगे की वीडियो समझने में। ओके, ये सब बेसिक रूल था। अब अगली वीडियो में ये सब डिटेल्स जानेंगे और कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। ओके, तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों कि हमारी कोशिश आप सभी को अच्छी लगी होगी। यदि लग अच्छी लगी हो दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और जितनी भी philosophy का जो स्टूडेंट है उसके पास ये वीडियो का शेयर कर सकते हैं। ओके, तो thanks you for watching this video.